बिहार की सियासत में पश्चिमी चंपारण के देउरवा और आसपास के गांवों में जहरीली शराब से हुई 16 लोगों की मौत और प्रशासन की कार्रवाई के नाम पर दो चौकीदारों को सस्पेंड करने के मामले पर घमासान मचा हुआ है। विपक्ष लगातार सरकार पर हमलावर है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने Nitish Kumar पर बड़ा आरोप लगाया है। Tejashwi Yadav ने कहा है कि मुख्यमंत्री सूबे में शराब के अवैध कारोबार को संरक्षण देकर जहरीली शराब से हुई अनगिनत मौतों के मामले को ढकने के लिए लाखों गरीबों को जेल में डालकर खुद माफिया के साथ मौज में है। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव का ट्वीट भी आपको दिखा रहे हैं। उन्होंने लिखा है, बिहार कथित शराबबंदी, अवैध कारोबार, अनगिनत मौतें, लाखों गरीब जेल में, मुख्यमंत्री माफिया के साथ मौज में। इधर कांग्रेस के बिहार प्रभारी भक्त चरण दास ने शराब कांड के इस मामले में कांग्रेस द्वारा अलग से जांच करवाने की बात कह दी है। उन्होंने कहा कि Bettiah शराब कांड की जांच के लिए अलग से कांग्रेस टीम भेजेगी। यह टीम रविवार को मृतकों के परिजनों से मुलाकात कर मामले की तह तक पहुंचेगी। भक्त चरण दास ने पुलिस प्रशासन पर मामले को दबाने का आरोप भी लगाया। इसके अलावा उन्होंने डिप्टी सीएम रेणु देवी पर निशाना भी साधा। भक्त चरण दास ने कहा कि यह उप मुख्यमंत्री के क्षेत्र का मामला है, उन्हें खुद जाकर मामले की जानकारी लेनी चाहिए। बिना सूचना के किसी भी मामले पर बयान देना गलत है। आपको बता दें कि पश्चिमी चंपारण के देउरवा और आसपास के गांवों में जहरीली शराब के मामले में अब तक 16 लोगों की मौत हो गई है। शुक्रवार को आठ और लोगों की मौत की बात सामने आई। गांव में पहुंचे लोग तमाम मीडिया वाले ग्रामीणों से चीख चीख कर कह रहे हैं कि जहरीली शराब पीने से तमाम मौतें हुई है। जब खबर फैली और सरकार की करारी फजीहत हुई तो प्रशासन का सारा अमला गांव में पहुंच गया। प्रशासन कह रहा है कि ज़्यादातर लोगों की मौत कैसे हुई ये पता नहीं चल पा रहा है। वैसे कार्रवाई के नाम पर दो चौकीदारों को सस्पेंड कर दिया गया है। गौर करने वाली बात यह भी है कि प्रशासन ने यह भी पुष्टि की है कि गांव में अवैध शराब बेची जा रही थी। बहरहाल Bettiah के देउरवा और आसपास के इलाकों में हुई 16 लोगों की मौत के मामले में बिहार की सियासत अब भी गरमाई हुई है। 16 लोगों की मौत ने जहां पूरे इलाके में कोहराम मचा दिया है, वहीं सियासत पूर्ण शराबबंदी वाले बिहार में जहरीली शराब पीने से हुई लोगों की मौत को लेकर गरमाई हुई है। कल आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने भी इसको लेकर बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर बड़े आरोप लगाए। आरजेडी सुप्रीमो ने सत्ताधारी दलों पर आरोप लगाते हुए कहा कि बीस हजार करोड़ का अवैध इकोनॉमी हो रही है शराबबंदी वाले बिहार में शराब के कारोबार से। आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।